और इस चुनाओं के अंदर में हमने कहा था जनता को विश्वास दिलाया था कि हम विकास करेंगे प्रधान मंत्री मोदी जी की योजना राज्य की विश्णु देवसाय जी की योजना मोदी की गैरेंटी आम आदमी तक के पहुंचे और बिश्वाँजी और हम मिलकर दक्षिन विधान सभा का तेजी के साथ में विकास करेंगे इस बात में हम अडिक हैं लोगतंत्र के उस्सों के अंदर में लोग लाइन लगा कर वोड़ देते हैं हमने जो कहा है वो करके दिखाएंगे पहले भी करके दिखाया है आड़ बार इस विधान सभा को जीता बिश्वाँजी ने भी करके दिखाया था हम भी साथ में मिलकर करके दिखाएंगे कॉंग्रेस और बीजेपी में एक मूल अंतर है कॉंग्रेस पार्टी भ्रम फैलाना जुड बोलना और समस्या पैदा करके राजिती करना और बीजेपी समस्या का समधान करके राजिती करती है कथनी और करनी में अंतर नहीं है ये अब इस ओर जो है अब देश बढ़ रहा है दक्षिन विधान सभा का भी जो रिजल्ट है उसी ओर बढ़ रहा है कि अब लोग चाते हैं कि उनके जीवन में समधान हो उनकी समस्चाओं का निराकरण हो ये बहुत हो गया और कॉंग्रेस पार्टी अगर अपनी आदत नही सुधारती है तो अभी तो जनता से दूर है आने वाले समय के अंदर उनके कारिकरता भी बहुत दूर हो जाएंगे उनसे कब तक जुड़ बोलेंगे वह वह भी सोचने लग गए तो अब ये कॉंग्रेस पार्टी को अपनी आदितों को सुधारने की जरुरत है चुनाओं म आज भी कहता हूं विकास करेंगे अच्छा विकास करेंगे डबल इंजन की सरकार का लाग मिलेगा देखे कुछ चीजें केंजरी नेत्यत और प्वदेश नेत्यत च्छोड़ देना चाहिए यह हमारे सोच का विशे नहीं है अगर आप मंत्री बन जाते हैं तो जनता के लि करेंगे अगर आप